नमस्कार मित्रों, मैं Sushil Baluni एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूँ Ankjyotish से संबंधित इस विशेष कार्यक्रम में। पिछले एपिसोड के अंदर हम लोगों ने चर्चा की थी कि बेसिकली भारतीय Ankjyotish और पाश्चात्य Ankjyotish में किस प्रकार की भिन्नता है, नाम के अंदर स्पेलिंग्स की जो हम लोग करेक्शंस करते हैं उसके क्या हानियां हैं, उसके साथ ही साथ में और कौन-कौन सी इसमें विधाएं हैं तथा हमें क्या करना चाहिए। आज उसका अगला एपिसोड हम लोग लेते हैं। इस एपिसोड के अंदर हम चर्चा करेंगे कि आपको अपना Mool Ank और Poorn Ank किस प्रकार से निकालना है, पहली बात। दूसरी बात, जो आपके नंबर्स होते हैं, संख्याएं होती हैं जीरो से लेकर के एक, दो, तीन, चार, नौ तक और उसके बाद में अनंत, इनसे संबंधित ग्रह क्या-क्या हैं, इन एक से लेकर के नौ तक के अंकों का जो मित्र अंक हैं वो कौन से होते हैं, शत्रु अंक कौन से होते हैं और उसके साथ ही साथ में सम अंक कौन से होते हैं। तो मित्रों, बहुत अच्छा विषय है। आपसे एक बार पुनः निवेदन करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ ही साथ अपने मित्रों को, को भी इसको आगे आप फॉरवर्ड करके उनसे भी बोलिएगा कि इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत अच्छी जानकारियां आगे चल करके मैं इसमें आपको देने वाला हूं। Mool Ank कैसे निकालना है, सबसे पहले आप एक कोई भी एक डेट ऑफ बर्थ, मैं बोलता हूं वही लिख लीजिए। सपोज कीजिए 18 मई 1971, 18 मई 1971, ये आपने एक डेट ऑफ बर्थ कहीं पे लिखी है। अब इस डेट ऑफ बर्थ के आधार पर आप कैसे Mool Ank और Poorn Ank निकालोगे? तो 18 में जब आपने 1 प्लस 8 इन दोनों को जोड़ा है तो इससे बना 9, अर्थात जो 9 का नंबर आया ये आपका Mool Ank बना। और उसके बाद में 1 और 8 को जोड़ा आपने 9, महीना पांचवा था तो 9 और 5 14, 1971, 14 और 1 15, 15 के साथ में 9 जोड़ा तो आपका आ गया 24, 24 के साथ में, अ, 71, 7 जोड़ा तो 24 और 7 31, 31 में फिर 1 जोड़ा 32, तो ये सब आपने जोड़े तो लास्ट में 32 आया और 32 में 3 प्लस 2 ये फिर इक्वल टू 5, तो इसका पूर्ण अंक बना 5। तो Mool Ank 9 और Poorn Ank 5। अब देखिए Mool Ank और Poorn Ank किस तरीके से काम करते हैं। जो आपके जीवन में संपूर्णता देने वाली चीज है, कंप्लीटनेस लेकर के आने वाली जितनी भी चीजें हैं, उनका फल पूर्ण अंक के आधार पर देखा जाता है।
और उसके साथ साथ में जितनी भी डे टू डे रिलेटेड चीज़ें हैं, जो आपका बेसिक नेचर होगा, जो आपका स्वभाव होगा, वो आपका Mool Ank से बनता है। धीरे धीरे इसमें आगे और भी चीज़ें निकल करके आएंगी। और दूसरा मैं बताना चाहता हूँ कि जब भी हम Mool Ank और Poorn Ank निकालते हैं तो Mool Ank में कभी-कभी डेट आती है एक से लेकर के नौ के बीच में, तो वो तो मूल पूर्ण तरीके से मूल हो गया। लेकिन जैसे इस डेट ऑफ बर्थ के अंदर है Mool Ank बनी अट्ठारह से, एक जमा आठ इससे बना नौ, तो अब इस मंगल की प्रकृति, इस Mool Ank नौ की प्रकृति ऐसी होगी जिसमें सूर्य और शनि दोनों समाहित रहेंगे। तो हर Mool Ank जो बनेगा उसका स्वभाव कभी भी एक जैसा नहीं होगा, ये अलग-अलग होगा। अगले एपिसोड्स में इसको हम और ज़्यादा क्लियर करेंगे। तो इस प्रकार से आप अपना Mool Ank और Poorn Ank निकाल सकते हैं किसी भी डेट ऑफ बर्थ का। अब इन Mool Ank और पूर्ण अंकों के आधार पर हम लोग देखेंगे कि एक से लेकर के जो नौ तक के हम लोगों के अंक हैं, इनसे संबंधित देव कौन-कौन से हैं। अब देखिए, सबसे पहले एक का अंक ये डिपिक्ट करता है इसके संबंधित जो ग्रह है, या इसको हम लोग देव की भी कभी-कभी संज्ञा दे देते हैं। तो सूर्य से संबंधित, एक से संबंधित ग्रह सूर्य का बना, दो से संबंधित ग्रह चंद्रमा का बना, तीन से संबंधित ग्रह बृहस्पति का बना, चार से संबंधित ग्रह राहु का बना, पांच से संबंधित ग्रह जो है ये आपका बुध का बना, छह से संबंधित ग्रह जो है ये आपका शुक्र का बना, सात से संबंधित ग्रह आपका केतु का बना, आठ से संबंधित ग्रह आपका शनि का बना और नौ से संबंधित ग्रह आपका मंगल का बना। इसके अंदर नौ का जो अंक है इसको हम लोग कंप्लीट नंबर या Poorn Ank भी कहते हैं। नौ का अंक Poorn Ank भी कहलाता है। और कई लोगों के अंदर थोड़ा सा ये धारणा भी है कि नौ का अंक इसलिए चूंकि पूर्ण अंक है तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन आप ये निश्चित मान करके चलिए कि कोई भी अंक खराब नहीं है, न तो केतु खराब है, न राहु खराब है, न शुक्र खराब है, और कोई भी अंक बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, न सूर्य अच्छा है, न बृहस्पति अच्छा है, न बुध अच्छा है। ऐसा खराब और गलत का कभी भी आपको डिस्क्रिमिनेशन करना ही नहीं। सब अंक अच्छे हैं। करना क्या है कि आपको अपने अंकों के आधार पर अपने जीवन की का जो विश्लेषण है, जीवन का जो तरीका है, जो काम करने की चीज़ें हैं, जिस प्रकार के अंक है उस धारा में आपको अपने आप को बहाना है। कभी भी देखो आप नाव चलाओ तो आप अगर आप जिस दिशा में पानी बह रहा है उस दिशा में आप अपनी नाव को लेकर के जाओगे तो आपकी स्पीड अच्छी रहेगी, और अगर पानी की जल की धारा के विपरीत आप चलना चाहोगे तो आपके लिए कठिनता होगी। तो देखिए सब तरीके के काम हैं, रियल एस्टेट रिलेटेड भी है। अब आपका मान करके चलिए विद्या बुद्धि से संबंधित आप टीचर भी बन सकते हो, आप इंजीनियर भी बन सकते हो, केमिकल इंजीनियर भी बन सकते हो। जो व्यक्ति केमिकल इंजीनियर अच्छा बनेगा, वो केमिकल इंजीनियर जो अच्छा बनेगा वो व्यक्ति मैकेनिकल इंजीनियर नहीं बन सकता। तो कुछ अंक मैकेनिकल के लिए हैं, कुछ केमिकल के लिए हैं। तो आपको अपने अंकों के आधार पर काम करना है, ना कि आपने एक काम अपने दिमाग में सोच लिया मुझे ये करना है और सबसे पता चला उससे संबंधित आपके ग्रह ही नहीं है, वो उसमें कंपेटेबिलिटी आपकी नहीं बन रही, उसमें मन ही नहीं लग रहा है। जैसे आपके मूल और Poorn Ank होंगे उस प्रकार से आपका स्वभाव बनेगा।
अगर आपको कल्पना से संबंधित बहुत सारे काम करने, इमेजिनेशन, क्रिएटिविटी रिलेटेड, तो वैसा अंक होना चाहिए। सपोज कीजिए आपको एक चीज, एक व्यापार, एक व्यवसाय मिला कि जिसके अंदर आपने स्लॉटर हाउस खोलना है, या आप मांस मछली का बेचने का काम कर रहे हैं, उससे संबंधित डिफरेंट अंक होंगे। उसी तरीके से आप एक डॉक्टर हो, यानी कि जीवों को बचाने का काम कर रहे हो, तो डिफरेंट अंक होंगे। तो अंकों के आधार पर आपको अपना Carrier डिसाइड करना है, न कि Carrier डिसाइड कर लिया और उसके बाद में फिर अंक देखते रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसलिए मैं कहता हूं कि कोई भी अंक बुरा नहीं है और कोई भी अंक अच्छा नहीं है, अच्छे बुरे का डिस्क्रिमिनेशन होता ही नहीं है। अंक आधारित क्या किया जाए कि आपको सफलता मिले। आपको बंबई जाना है दिल्ली में बैठ करके, तो पश्चिम की तरफ मुख करके चलना पड़ेगा। अगर आप दक्षिण की तरफ मुख करके पहुंच चलोगे तो केरल पहुंचोगे, उत्तर की तरफ मुख करके पहुंचोगे तो उत्तराखंड पहुंच जाओगे, और पूरब की तरफ मुख करके यहाँ से अगर आप चले तो बिहार, नेपाल इत्यादि इन जगहों पे आप पहुंचोगे। तो आपकी दिशा का निर्धारण, आपके Carrier का निर्धारण, ये सभी निर्धारण आपके अंकों के आधार पर होने चाहिए। तो मैंने आपको एक से लेकर के नौ अंक तक का, अब आप बोलेंगे कि मैं चर्चा कर रहा था शून्य और अनंत की, तो इनका क्या महत्व हुआ? तो देखिए इसका महत्व क्या है। सबसे पहले आप शून्य को समझो। शून्य एक ऐसी राशि है कि अगर किसी भी राशि के साथ आप उसको जोड़ोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। एक प्लस जीरो इक्वल टू एक, दस प्लस जीरो इक्वल टू दस। तो शून्य के साथ जुड़ने से या शून्य को जोड़ने से कोई लाभ नहीं होगा। शून्य के साथ घटने से या शून्य को घटाने से भी कोई लाभ नहीं होगा, क्योंकि एक माइनस जीरो बराबर एक, दस माइनस जीरो बराबर दस। तो अब लाभ कहाँ पे होगा? लाभ होता है इससे मल्टीप्लाई होने पे या डिवाइड होने पे। अगर आप शून्य के साथ में गुणा होते हो तो आप शून्य हो जाओगे, ये बहुत बड़ी हानि है। तो शून्य के साथ में रीस नहीं करनी, शून्य के साथ कंपटीशन नहीं करना। अब शून्य क्या है? शून्य है अध्यात्म, शून्य है सोच, शून्य है आपका अंतर, अंतर्मन, ये सारी चीजें आपके शून्य से संबंधित हुई। तो शून्य के साथ में किसी भी प्रकार का आपका कंपटीशन नहीं होना चाहिए। सूर्य से कंपटीशन, शून्य से कंपटीशन सूर्य के रीस आपको शून्य बना देगी। किंतु यदि आप शून्य से विभाजित होते हैं तो आप अनंत को प्राप्त करेंगे। जो आपकी इच्छाएं हैं, जो आपकी चाहते हैं, वो शून्य से मिल जाएंगी। अब ये शून्य क्या है? देखिए, शून्य का मतलब है झुकना, शून्य का मतलब है कि कॉम्प्रोमाइज, शून्य का मतलब यह है कि हार्डवर्क, शून्य का मतलब यह है कि ज्ञान, शून्य का मतलब यह है कि अंतर्मुखी होना, शून्य का मतलब यह है कि प्रकृति के साथ आत्मसात होना, शून्य का मतलब यह है कि जो आपका इष्ट है इसके साथ में, जो आपका इष्ट है, जो आपका देव है, जो आपका गुरु है, उसके साथ आप पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएं। शून्य समर्पण का दूसरा नाम हुआ। तो समर्पण शून्य सिखाता है, और समर्पण के साथ पूरा हार्डवर्क यदि किया जाए तो अनंत, यानी कि जो एक्सट्रीम अनंत आपको जो रिजल्ट चाहिए वो आपको मिल जाएगा। तो ये शून्य और अनंत।
शून्य के माध्यम से अनंत की प्राप्ति होगी और उसके साथ ही साथ एक से लेकर के जो नौ तक के आपके अंक हैं ये आपकी धारा को निर्धारित करेंगे। तो इस प्रकार से ये मैंने आपको शून्य से लेकर के अनंत तक के नंबर और एक से लेकर के नौ तक की चीज़ों के बारे में बताया। अब थोड़ा सा इस पे और चर्चा कर लेते हैं। अब देखिए जैसे सूर्य है तो सूर्य जो है अपने आप में हम लोग इसको क्रूर ग्रह कहते हैं। क्रूर ग्रह हम सूर्य को इसलिए कहते हैं कि सूर्य में बहुत अधिक ताप है तो उसकी प्रकृति उस प्रकार से बनेगी। चंद्रमा एक तरीके से शीतलता प्रदान करता है, उसकी प्रकृति उस प्रकार से बनेगी। बृहस्पति ज्ञान से संबंधित है, उसकी प्रकृति उस प्रकार से बनेगी। राहु जो है ये आपको सडन चीजें देता है, अचानक आकस्मिक, अच्छी या बुरी, उसकी प्रकृति उस प्रकार से बनेगी। बुध जो होता है आपको वाक चातुर्य समझाता है, ये सारी चीजें देता है, तो उसकी प्रकृति उस प्रकार से बनेगी। शुक्र जो होता है वो आपको सांसारिक स्थिता सिखाता है, केतु आपको स्ट्रेटजीज देता है, शनि आपको हार्डवर्क देता है और मंगल आपको पराक्रम देता है। तो ये इन अंकों के साथ जुड़े हुए गुण हैं आपके। तो किस प्रकार से Mool Ank निकालना है, कैसे Poorn Ank निकालना है, इनसे संबंधित क्या-क्या गुण आपके हैं, इन चीज़ों के ऊपर में आज हमने इसमें प्रकाश डाला है। बहुत लंबा विषय है तो एक ही एपिसोड के अंदर सब कुछ कलेक्ट कर पाना ये थोड़ा कठिन है। तो इसके आगे की चीज़ें, इससे संबंधित आगे जितनी भी चीज़ें हैं उनको हम आगे चल करके डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे और फिर हम विश्लेषण करेंगे एक एक नंबर के आधार पर, एक दो तीन चार ऐसे करके एक से लेकर के नौ तक के अंकों के ऊपर में हम लोग आगे विश्लेषण करेंगे। तो मैं आज के इस एपिसोड को यहाँ पर विराम देने से पहले यही कहूँगा कि अंकों को ढंग से समझें, उसके साथ आत्मसात करें, उसके हिसाब से अपना Carrier डेवलप करने की कोशिश करें। और दूसरी चीज़, अगर आपको ये मेरा कार्यक्रम अच्छा लग रहा हो तो आप इस चैनल को खुद तो सब्सक्राइब करें ही करें और उसके साथ ही साथ अपने मित्रों को, अपने दोस्तों को, अपने भाई बहनों को इसको फॉरवर्ड करें और सब्सक्राइब करने के लिए बोलें, ताकि वो भी इस Ankjyotish के ज्ञान का लाभ ले सकें। अपने मित्र Sushil Baluni को दीजिए आज्ञा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगले एपिसोड के अंदर किसी और नए विषय के साथ उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए प्रणाम।